हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास टेंथ की मैथ से एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 6 है। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को जरा भी स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा ताकि आपको सही से समझ में आए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं यहाँ पे, ठीक है। The diagonal of a rectangular field is 60 metre more than the shorter side. If the longer side is 30 metre more than the shorter side, find the sides of the field. तो यहाँ पर देखो, इन्होंने ये कहा है कि हमारे पास एक rectangular field है। देखो रेक्टेंगल ऐसे होता है, ठीक, ये हमारा क्या है, rectangular field है। अब ये वाली हमारी शॉर्टर साइड है, ठीक, और ये वाली हमारी लॉन्गर साइड है। अब देखो यहाँ पर मान लेते हैं कि ये हमारा क्या है, diagonal है, ठीक, इसका कोई नाम दे देते हैं ए बी सी डी, ठीक। अब ये मान लीजिए हमारी diagonal है ए सी, तो यहाँ पर इन्होंने ये बोला है कि जो diagonal है वो 60 ज्यादा है शॉर्टर साइड से, और जो लॉन्गर साइड है वो 30 मीटर ज्यादा है शॉर्टर साइड से। तो कुल मिला जुला के हमें सबसे पहले शॉर्टर साइड को लेट करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा। Solution, let length of shorter side is equal to x metre, ठीक है। शॉर्टर साइड की जो लेंथ है वो हमने x मीटर लेट कर ली। Then the length of diagonal is equal to x, shorter से कितना मोर है, 60 मीटर मोर है, तो मोर होने का मतलब plus x plus 60 metre, and the length of longer side is equal to, देखिए ये शॉर्टर साइड तो होगा ही, उससे 30 मीटर मोर है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा 30 प्लस, ठीक। तो ये हमारा diagonal हो गया, ये हमारी लॉन्गर साइड हो गई और ये हमारी शॉर्टर साइड हो गई। अब अगर फिगर में देखें तो ये हमारी लॉन्गर साइड है, ये हो जाएगी x प्लस थर्टी, ये हमारी diagonal है तो ये हो जाएगी x प्लस सिक्सटी, और ये हमारा शॉर्टर साइड है तो शॉर्टर साइड कितना हो जाएगा, x हो जाएगा। अब देखो अगर हम इस रेक्टेंगल में ये diagonal से अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करें तो ट्रायंगल बन जाता है। और कैसा ट्रायंगल बनता है, राइट एंगल ट्रायंगल बनता है, क्योंकि किसी भी रेक्टेंगल के सभी एंगल जो होते हैं वो 90 डिग्री के होते हैं। तो अगर हम ट्रायंगल ए बी सी में देखेंगे तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है और इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल करेंगे।
In triangle ABC right angle at angle B, so by using Pythagoras theorem. तो जब पाइथागोरस थ्योरम इस्तेमाल करेंगे तो आप देखो ये जो AC है diagonal वाला, ये हमारा हाइपोटेनियस हो जाएगा, ये हमारा बेस हो जाएगा और ये हमारा परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो फार्मूला होता है हाइपोटेनियस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो हाइपोटेनियस क्या है, x प्लस सिक्सटी, तो यहाँ पर हो जाएगा x plus sixty whole square is equal to base कितना है x plus thirty whole square plus, और जो हमारा ये परपेंडिकुलर है वो कितना है x है, तो इसका स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, ये क्या हो गया हाइपोटेनियस का square is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। अब आगे इनको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के लिए आइडेंटिटी इस्तेमाल करेंगे, a plus b whole square is equal to a square plus two A B plus b square. ठीक है, तो यहाँ पर देखो ये हमारा होगा x square plus two into x into sixty plus sixty whole square is equal to, यहाँ पर हो जाएगा x square plus two into x into thirty plus thirty whole square plus x square. ठीक है, ये होगा इसको एक्सपेंड करने पर। तो आप ध्यान से देखो ये एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर सेम सेम है, कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ पर हो जाएगा टू सिक्सटी जा वन ट्वेंटी एक्स, और ये देखो सिक्सटी का अगर आप स्क्वायर करोगे तो ये आ जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड। ठीक है, अब देखो सिक्सटी का स्क्वायर कैसे करते हैं, मान लो ऐसा है जिसके आखिरी में कोई जीरो आया है तो उस नंबर का स्क्वायर कर लो, जैसे सिक्स है तो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स होगा और जीरो का स्क्वायर दो जीरो लगा दो, तो वेरी सिंपल, यहाँ पर आ जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड, ये आ जाएगा टू थर्टी या सिक्सटी एक्स, और ये थर्टी का स्क्वायर आ जाएगा नाइन हंड्रेड और प्लस एक्स स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पर आगे क्या होगा देखो, हमें इसको Quadratic इक्वेशन के फॉर्म में बना करके फिर इसको सॉल्व करना है। तो ये जो टर्म है इधर वाला, इसको उस साइड में ले जाएंगे तो इधर हो जाएगा जीरो, क्या हो जाएगा जीरो। और सबसे पहले जो हाईएस्ट पावर वाला टर्म होता है उसको पहले राइट करते हैं, तो एक्स स्क्वायर को हम पहले राइट कर देंगे। ठीक है, फिर ये है हमारे पास प्लस सिक्सटी एक्स, ये इधर प्लस है उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी एक्स। ठीक, फिर ये आ जाएगा प्लस नाइन हंड्रेड, ये प्लस है इधर आके माइनस हो जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड। ठीक है, ये सभी एम्प्लॉय दैट का साइन हो जाएगा या फिर और लगा देंगे। आगे क्या होगा वो देख लीजिए।
देखो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये नंबर बड़ा है 120 का तो माइनस साइन आएगा, 120 माइनस सिक्सटी करेंगे सिक्सटी एक्स। यहाँ पे नंबर बड़ा है 3600 का तो माइनस साइन आएगा, 3600 माइनस 900 करेंगे तो 2700 हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। ठीक है, तो यहाँ पर हमारी Quadratic इक्वेशन बन जाती है। अब हम इसको फैक्टराइज करेंगे तो हमें शॉर्टर साइड मिलेगी और फिर हम जो है दूसरी साइड फाइंड कर लेंगे। तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो अब हम इस इक्वेशन को फैक्टराइज करेंगे। Now factorise x square minus sixty x minus twenty seven double zero is equal to zero. अब यहाँ पर मैं आपको एक तरीका बताऊंगा, है ना, इसको कॉमन तरीके से फैक्टराइज नहीं करना है। अगर आपको दिक्कत होगी तो कमेंट करना, मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। तरीके क्या है देखो, जैसे आपको देखना जो एक्स स्क्वायर वाला टर्म है, ठीक है, इसके साथ कोई ना कोई कोफिशिएंट होना चाहिए जो कि नहीं दिख रहा है। तो जब कोई कोफिशिएंट नहीं दिख रहा है मतलब वन है, यानी कि ये जो एक्स स्क्वायर लिखा है ये ऐसे है वन इंटू एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो वन है तो इस केस में ही ये ट्रिक अप्लाई होगा, ठीक है। मतलब यहां पर जब केवल एक्स स्क्वायर हो तभी ये कंडीशन अप्लाई होगा। कंडीशन क्या है वो मैं बताता हूं। सबसे पहले ये जो सी है ना, इसके आप फैक्टर फाइंड कर लो तो इसके दो फैक्टर बनेंगे, एक बनेगा 90 और एक बनेगा 30। 90 30 जा 2700। कैसे समझाता हूं देखो, अब जब इनका आप मल्टीप्लीकेशन कराओगे तो एक जीरो यहाँ, एक जीरो यहाँ है, दो जीरो हो गया, और नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, और फिर 90 माइनस थर्टी करोगे तो ये आ जाएगा 60। देखो यहाँ पर 60 आ गया। तो ये वाला जो, अ, फैक्टर है 90 और 30, ये हम यहाँ पर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करो, यहाँ पर दो ब्रैकेट लगा लो। अब वेरिएबल x है तो यहाँ पर x राइट कर लो, यहाँ पर x राइट कर लो। अगर यहाँ भी माइनस है और यहाँ भी माइनस है तो जो बड़ा नंबर होगा वो माइनस होगा और जो छोटा नंबर होगा वो प्लस होगा। जब यहाँ भी माइनस है और यहाँ भी माइनस है तो जो बड़ा नंबर है वो माइनस होगा, जो छोटा नंबर है वो क्या होगा, प्लस होगा। तो जैसे यहाँ पर माइनस नाइन्टी हो जाएगा और यहाँ पर प्लस थर्टी हो जाएगा। क्लियर बात है? इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ पर देखो ये दोनों जब जीरो के इक्वल जाएंगे तो ये हो जाएगा x इज इक्वल टू, जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा और जो प्लस है वो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा।
ठीक है, तो अब देखो इसमें जैसे हमें x की वैल्यू तो मिल गई, एक 90 है एक 30 है, जिसमें से 30 हम लेंगे नहीं क्योंकि ये नेगेटिव है, नेगेटिव वैल्यू हम नहीं लेते हैं, इसे नहीं लिया जाता है। तो यहाँ पर हम पॉजिटिव वैल्यू लेंगे। क्या चीज? पॉजिटिव वैल्यू। अब ये नेगेटिव क्यों नहीं लेंगे? क्योंकि जो डिस्टेंस होती है वो जनरली नेगेटिव में नहीं होती है, पॉजिटिव में होती है, इसलिए हम नेगेटिव वैल्यू नहीं लेंगे। तो x is equal to कितना हो जाएगा? 90, और x क्या है हमारी? शॉर्टर साइड है। X क्या है हमारी? शॉर्टर साइड है। तो साइड जो हमारी हो जाएगी वो मीटर में हो जाएगी, यानी शॉर्टर साइड की लेंथ कितनी हो गई? 90 मीटर हो गई। क्वेश्चन में क्या पूछा था? हैं? क्वेश्चन में पूछा था कि साइड्स बताओ। अब देखो रेक्टेंगल में साइड होती है और diagonal होता है, diagonal नहीं बताना है, साइड केवल बताना है। तो बस एक शॉर्टर साइड बताना है और एक लॉन्गर साइड बताना है। तो शॉर्टर साइड यहाँ से 90 मीटर आ गया। तो देखो यहाँ पे क्या करेंगे, now we choose shorter side is equal to 90 meter, then longer side is equal to, देखो लॉन्गर साइड है x प्लस थर्टी, तो जहां पर x है वहां पर 90 रख दीजिए, तो 90 प्लस 30 कितना आ जाएगा? 120 मीटर आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 120 मीटर आ जाएगा। तो आप लास्ट में लिखोगे therefore the sides are 90 metre and 120 metre. ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।